चक्रीय चतुर्भुज में जो आमने सामने वाले कोण होते हैं उनका योगफल 180 अंश होता है, यानी संपूरक कोण बनता है। ये चीज़ हमने जान लिया है।
जी।
अभ्यास में कुछ प्रश्न, जैसे यहाँ पे तीसरा वाला अगर प्रश्न को पढ़ेंगे, पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन चार में बिंदु ओ वृत्त का केंद्र है। ये जो बिंदु ओ है ये केंद्र है, सेंटर ऑफ द सर्कल. यदि जीवा ए सी, ये जो जीवा ए सी है ये जीवा बी सी के बराबर है, जीवा ए सी बराबर जीवा बी सी, मीन्स ये वाली जीवा और ये वाली जीवा बराबर हैं।
जी। बराबर है।
तो angle A B C, angle A B C यानी ये जो छोटा वाला एंगल है इसका मान ज्ञात करना है, तथा angle A C B plus angle A P B, angle A C B यानी ये वाला angle plus angle A P B यानी ए पी बी यानी ये वाला एंगल, इन दोनों एंगल का योग निकालना है। तो angle A C B plus angle A P B यानी ये वाला कोण और ये वाला कोण, इन दोनों का योगफल 180 अंश होगा। ये तो क्लियर है, क्योंकि पहले हमने जाना है कि चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने कोणों का योग 180 अंश होता है।
जी।
मेन प्रश्न ये है, हमें ये निकालना कि angle A B C, A B C यानी इस वाले छोटे वाले एंगल का मान क्या होगा। मेन प्रश्न ये है। और जैसे जैसे प्रश्न में बोला था वैसे हम थोड़ा सा रफली चित्र बनाने का प्रयास करेंगे। तीसरा प्रश्न है ये, एक है वृत्त, वृत्त में ओ वृत्त का केंद्र है, नाम धर दो ऐसे O, this is the centre of circle. फिर एक जीवा इस टाइप की ऐसी जा रही है, जीवा नहीं इसको व्यास बोलेंगे।
व्यास।
ऐसी जीवा जो केंद्र से होकर के जाए वो व्यास कहलाती है, जिसका एक सिरे का नाम है ए और दूसरे का नाम है बी।
बी।
यहाँ से एक रेखा ये गई जिसको जीवा ही बोलेंगे, क्योंकि ये परिधि के दो बिंदुओं को मिला रही है तो जीवा है, इसका नाम है सी, और एक जीवा है बी सी, ये वाली।
जी।
और ये दोनों भुजाएँ यानी ये दोनों जीवाएँ आपस में बराबर हैं।
बराबर है।
उसके बाद एक जीवा है ए डी और एक जीवा है, या ए पी इसे बोल लो ए पी, और एक जीवा है बी पी।
लेकिन ये दोनों जीवाएं बराबर नहीं हैं, असमान हैं। तो प्रश्न है आपका कि ए बी सी यानी इसका मान निकालना है आपने छोटे वाले का। तो सबसे पहले हम लिखते हैं दिया है, दिया है, दिया ये है कि जीवा ए सी बराबर है जीवा
सी बी सी के।
बी सी बोलो या सी बी बोल दो, एक ही बात है। अब ये दोनों जीवाएं आपस में बराबर हैं, इसका ये मतलब हुआ कि ये जीवा ये जीवा बराबर है।
जी।
अगर हम त्रिभुज ए बी सी या त्रिभुज ए सी बी ऐसा बोल लें, त्रिभुज ए सी बी में ऐसा लिखते हैं, यहाँ से अब सवाल स्टार्ट कर दिया हल।
जी।
त्रिभुज ए सी बी में यानी इस वाले त्रिभुज में हम देख रहे हैं कि ये वाली भुजा ये वाली भुजा बराबर है। अगर इस वाले त्रिभुज में हम देखेंगे ये तो ये दोनों भुजाएं आपस में बराबर हैं। अगर इस वाले त्रिभुज में देखेंगे त्रिभुज ए सी बी में तो भुजा ए सी बराबर है भुजा बी सी के।
बी सी के।
अच्छा, जब दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं तो समद्विबाहु त्रिभुज बनता है।
जी।
भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। एक समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, एक समद्विबाहु भुज त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं, एक विषमबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर नहीं होती हैं। तो ये समद्विबाहु त्रिभुज है जिसकी दो भुजाएं बराबर हैं।
जी।
तो त्रिभुज ए सी बी में ए सी बराबर बी सी, इसका तात्पर्य ये हुआ कि यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। और समद्विबाहु त्रिभुज की दो क्वालिटी होती हैं, एक तो दो भुजाएं बराबर होती हैं, दो साइड्स बराबर होती हैं, और दूसरी क्वालिटी ये होती है कि उसकी दो एंगल्स भी बराबर होते हैं, दो एंगल्स भी बराबर होते हैं। दो भुजाएं बराबर हैं कौन कौन सी, एसी और बीसी,
जी।
लेकिन दो एंगल्स कौन कौन से बराबर हैं, ये वाला और ये वाला,
ए और बी जी।
यानी कि एंगल ए जो है ये बराबर है, एंगल बी जो है ये बराबर है।
जी।
एंगल ए किस सेंस में, इस त्रिभुज के सेंस में। ऐसे तो एंगल ए ये पूरा भी बन सकता है एंगल ए, लेकिन इस त्रिभुज में देखा जाए तो एंगल ए इतना ही तो बनेगा
जी।
और एंगल बी इतना बनेगा। तो एंगल ए और एंगल बी दोनों बराबर हैं। ये चीज़ हमें पता लग गया कि angle A is equal to angle B.
अब एक चीज़ और हमें ध्यान देना है तो ये सवाल थोड़ा सा आसान बन जाएगा। वो ये कि अगर एक वृत्त में कोई त्रिभुज बन रहा है और त्रिभुज की एक भुजा व्यास है, त्रिभुज की एक भुजा व्यास है, तो इसके द्वारा बनी दो जीवाओं पे जो अंतरित कोण होता है वो समकोण होता है, वो समकोण होता है।
जी।
कोई सर्कल है, उसमें एक व्यास है और दो जीवाएं बन रही हैं, एक त्रिभुज टाइप का बन रहा है, तो ऑटोमेटिक 90 डिग्री का ही एंगल बनेगा।
जी।
इसका मतलब एंगल ए सी बी जो है, या खाली एंगल सी बोलें तो वो 90 डिग्री का है। Angle C is equal to 90 degree.
Degree.
अब हम ये जानते हैं, we know that, हम जानते हैं कि, ये जानते हैं कि त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग होता है 180 अंश, यानी angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree, ये हमें पता है।
जी।
तो एंगल ए को एंगल ए के स्थान पर हम लिख सकते हैं क्या, एंगल बी, क्योंकि एंगल ए और एंगल बी बराबर है, यानी एंगल ए के स्थान पर हम लिख सकते हैं एंगल बी, लिख दिए।
जी।
ये एंगल बी जो है एंगल बी ही रहने दो, क्या डिफरेंस किए, केवल एंगल ए के स्थान पे एंगल बी लिख दिया।
जी।
क्यों? क्योंकि दोनों बराबर हैं, एंगल ए बराबर एंगल बी,
जी।
और एंगल बी के स्थान पे एंगल बी ही लिख दिए, एंगल सी के स्थान पे एंगल सी ही लिख दिए, और वन एट्टी के स्थान पे वन एट्टी ही लिख दिए। केवल इसके स्थान पे इसे लिख दिए क्योंकि ये इसके बराबर था। ये इसके बराबर क्यों था? क्योंकि समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर, दो कोण बराबर होते हैं, दो भुजाएं बराबर होती हैं।
जी।
एंगल बी एंगल बी जोड़ेंगे तो टू एंगल बी और प्लस एंगल सी तो हमें पता है 90 डिग्री, तो एंगल सी के स्थान पे लिखो 90 is equal to one eighty.
जी।
फिर two angle B is equal to one eighty minus ninety, ninety उधर गया तो माइनस नाइन्टी हो जाएगा। Two angle B is equal to, ये घटाओगे तो आ जाएगा 90। फिर एंगल बी यहीं रहने दो, टू इंटू है तो उधर जाएगा तो बटे में हो जाएगा, नाइन्टी अपॉन टू हो जाएगा, यानी कि angle B is equal to 45 degree.
जी। पैंतालीस डिग्री।
Angle B का तात्पर्य है एंगल ए बी सी, ये वाला, या हम ऐसे लिख लें, या angle A B C is equal to 45 degree, जो कि हमारे प्रश्न में पूछा था, तो ये हो जाएगा अपना उत्तर।
C.
और दूसरा ये कह रहा था कि ए सी बी और ए पी बी का योग कितना होगा, तो 180 होगा, वो जगह जाहिर है।
जी।
अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन पाँच में वृत्त का केंद्र ओ है। ये वृत्त है, उसका केंद्र यानी सेंटर ओ है। और A O B, A O B यानी ये जो रेखा है वो वृत्त का व्यास है,
जी।
डायमीटर। वृत्त पर बिंदु सी और डी इस प्रकार हैं कि एंगल सी ए बी यानी ये वाला एंगल तीस अंश है और angle A B D, angle A B D यानी ये वाला एंगल चालीस अंश का है। तो आपको दो एंगल बताने हैं, एंगल सी ए डी यानी ये पूरा वाला एंगल कितना होगा और angle C B D, C B D यानी ये पूरा एंगल मिला करके कितना होगा। अब जैसे जैसे चित्र में कर रहा है वैसा वैसा हम लगाएंगे। सबसे पहले बोला कि एक है वृत्त,
बी।
तो ओ जो है वृत्त का इसमें है केंद्र। एक व्यास जा रहा है जिसका नाम है A O B, A O B, A O B, यह है व्यास।
B.
एक बिंदु सी इस प्रकार से है और दूसरा बिंदु डी इस प्रकार से है कि एंगल बी ए सी यानी ये वाला एंगल जो है तीस अंश का बन जाता है
जी।
और angle A B D, angle A B D यानी ये वाला एंगल जो है वो चालीस अंश का बन जाता है।
जी।
तो आपको ये बताना है कि angle C A D, angle C A D यानी ये पूरा पूरा एंगल, ये पूरा एंगल कितना होगा और दूसरा angle C B D, angle C B D यानी कि ये पूरा एंगल कितना होगा, यही आपको बताना है प्रश्न में। तो चलिए लगाते हैं। सबसे पहले दिया है,
गिवन।
गिवन दिया है, दिया है व्यास ए ओ बी, पहला तो ये।
जी।
दूसरा angle B A C, angle B A C बराबर तीस अंश, ये भी तो दिया है।
जी।
इसके अलावा एंगल ए बी डी यानी ये वाला जो एंगल है ये चालीस अंश दिया है, एंगल बी ए डी बराबर चालीस अंश।
चालीस अंश दिया है। चालीस अंश।
अब इधर ही से हम आगे बढ़ते हैं सवाल लगाने में। तो इसमें क्या करेंगे कि पहले त्रिभुज लेंगे, एक पहले ये वाला त्रिभुज इसको हल करेंगे, फिर ये वाला त्रिभुज इसको हल करेंगे।
जी।
तो एक एक त्रिभुज लेते हैं, पहले त्रिभुज ए सी बी में लिख लेते हैं यहाँ पे त्रिभुज ए सी बी में।
सी बी।
अच्छा, इसके पिछले सवाल में ये था कि ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, लेकिन इसमें ऐसा कह नहीं रहा है कि ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, इसका मतलब ये विषमबाहु त्रिभुज है।
जी।
इसका मतलब कि अगर ये वाला तीस अंश है तो जाहिर सी बात है ये वाला तीस अंश तो नहीं होगा। लेकिन ये चीज़ क्लियर कट है कि ये नब्बे अंश होगा। क्यों?
जी।
क्योंकि एक व्यास से, व्यास के दो बिंदुओं से बनने वाली जीवा आपस में समकोण बनाती है।
जी।
इसका मतलब एंगल सी समकोण है, इसका मतलब कि एंगल डी भी समकोण है।
एंगल डी भी समकोण है।
तो त्रिभुज ए सी बी में हमें ये पता लगा कि एंगल सी जो है वो तो समकोण है, यानी कि नब्बे अंश है। और दूसरा ये पता लगा कि एंगल ए जो है ये तीस अंश है।
जी।
और तीसरा तो हमें सूत्र पता है कि angle A plus angle B plus angle C बराबर एक सौ अस्सी होता है।
जी।
तो एंगल ए के स्थान पे तीस अंश प्लस एंगल बी के स्थान पे नहीं पता, यानी ये वाला जो है छोटा वाला नहीं पता, प्लस एंगल सी पता लग गया नब्बे अंश, ये बराबर एक सौ अस्सी।
जी।
तो तीस और नब्बे को जोड़ेंगे तो एंगल बी प्लस एक सौ बीस हो जाएगा, is equal to one eighty.
जी।
Angle B बराबर one eighty minus one twenty हो जाएगा, एक सौ बीस उधर गया तो माइनस में, तो एंगल बी का मान जो है वो आ जाएगा साठ अंश। या हम ये कहें कि एंगल ए बी सी इस वाले का माना जाएगा, एंगल ए बी सी का माना जाएगा साठ अंश। लेकिन हमसे ए बी सी तो पूछ नहीं रहा है, हमसे पूछ रहा है सी बी डी का मान बताओ, सी बी डी का मान बताओ।
जी।
तो एंगल सी बी डी दो एंगल्स में बटा हुआ है। एंगल सी बी डी यानी बड़ा वाला जो एंगल है दो एंगल में बटा है, एक एंगल है ए बी सी, एक एंगल है ए बी डी,
जी।
यानी एंगल सी बी डी बराबर होगा एंगल ए बी सी के plus angle A B D के। तो एंगल ए बी सी तो हमने निकाला तीस अंश, साठ अंश, यहाँ पर यहाँ लिख दिया साठ अंश, प्लस एंगल ए बी डी तो प्रश्न में ही दिया है चालीस अंश, इसका मतलब एंगल सी बी डी का मान आ गया सौ अंश।
जी। जी।
इसी प्रकार से हम इस एंगल का भी मान निकाल लेंगे, एंगल सी ए डी का भी मान निकाल लेंगे।
जी।
कैसे, यहीं पर ही कर लेते हैं ताकि चित्र और सवाल का हल एक ही जगह पर रहे। अब दूसरा त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज ए डी बी में। तो त्रिभुज ए डी बी में, यानी अब इस वाले त्रिभुज पर काम करेंगे। इसमें यह है कि एंगल डी नब्बे अंश है। क्यों? क्योंकि एक व्यास के दोनों बिंदुओं से बनी जीवा द्वारा अंतरित कोण समकोण होता है, यानी कोण डी नब्बे अंश का होगा।
जी।
दूसरा, हमें कोण बी, एंगल बी पता है चालीस अंश, एंगल ए नहीं पता है, लेकिन हम ये जानते हैं कि इन दोनों को जोड़ करके एक सौ अस्सी मिल जाएगा, यानी कि angle A plus angle B plus angle D is equal to one eighty मिल जाएगा।
जी। जी।
एंगल ए नहीं पता, निकालना है अभी। एंगल बी जो है वो है चालीस अंश प्लस एंगल डी जो है वो है नब्बे अंश बराबर एक सौ अस्सी।
जी। नब्बे।
अब चालीस और नब्बे को जोड़ेंगे एक सौ तीस आ जाएगा। एंगल ए प्लस एक सौ तीस बराबर एक सौ अस्सी, तो एंगल ए बराबर एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस, यानी एंगल ए बराबर आ जाएगा पचास अंश। ये जो एंगल ए ये वाला है ना, ये छोटा वाला, अभी ये है पचास अंश। अच्छा ये तीस, ये पचास यानी कि अस्सी।
जी।
हमें पूछा था एंगल सी ए डी का मान बताओ, एंगल सी ए डी। तो एंगल सी ए डी दो कोणों में विभक्त है, एक angle B A C, angle B A C plus angle B A D, angle B A D. तो बी ए सी है तीस अंश प्लस बी ए डी है पचास अंश, अभी हमने निकाला ये, यानी एंगल सी ए डी मिल करके आ गया अस्सी अंश। तो यही सौ और अस्सी आ जाएगा अपना आंसर कंप्लीट।
आंसर।
अगला प्रश्न है पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन छः, यानी इस वाले में चतुर्भुज पी क्यू आर एस वृत्त के अंतर्गत बना है, यानी कि ये एक चक्रीय चतुर्भुज है क्योंकि चारों शीर्ष वृत्त की परिधि पर है।
जी।
यदि एंगल आर अस्सी अंश है और एंगल एस पचासी अंश, तो एंगल पी और एंगल क्यू का मान ज्ञात कीजिए। अब सबसे पहले हम एक रफली चित्र बनाएंगे। ये बन गया वृत्त। वृत्त में केंद्र वेंद्र नहीं दिया है, लेकिन एक चक्रीय चतुर्भुज इस प्रकार से है।
ये एस है, ये आर है, ये पचासी अंश है, ये हमारी कार है, और यहाँ पर ये एंगल क्यू है और ये पी है, ये मिल गया इसे, यहाँ पर ये अस्सी अंश है। अब आपको एंगल पी और एंगल क्यू बताना है। एंगल पी कितना होगा, एंगल क्यू कितना होगा। अच्छा, एक चीज़ हमें पता है कि चक्रीय चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का योग संपूरक कोण यानी कि 180 डिग्री होता है, यानी कि सप्लीमेंट्री एंगल होता है। इसका मतलब कि एंगल एस और एंगल क्यू को जोड़ेंगे तो 180 मिलेगा। एंगल एस और एंगल क्यू को जोड़ेंगे तो एंगल एस पता है 85, एंगल क्यू नहीं पता है, is equal to 180 है, तो एंगल क्यू बराबर 180 माइनस एट्टी फाइव हो जाएगा, यानी एंगल क्यू बराबर दस में से पाँच ये पाँच और सत्रह में से आठ के नौ, नौ आठ सत्रह, यानी पंचानबे अंश। ठीक है, पंचानबे पचासी एक सौ अस्सी, हम्म, यानी कि एंगल क्यू का मान आ गया पंचानबे अंश।
जी। हाँ।
और दूसरा ये कि एंगल आर और एंगल पी को जोड़ेंगे तो 180 मिलेगा। Angle R plus angle P is equal to 180। Angle R हमें पता है 80, एंगल पी हमको नहीं पता है, लेकिन is equal to 180। Angle P यहीं रहने दिए, 180 उधर गया तो minus eighty, angle P is equal to hundred, तो एंगल क्यू का मान निकलना था आ गया 100, एंगल पी का मान निकलना था, सॉरी एंगल पी का मान निकल गया 100, एंगल क्यू का मान निकल गया 95। तो this both will be the answer. तो इसमें इतना अभी पर्याप्त है। इसके बाद कुछ और भी सवाल हैं और आगे कुछ दक्षता अभ्यास टाइप की चीज़ें हैं, उसको नेक्स्ट सेशन में लेंगे। तो इसमें फ़िलहाल इतना ही। Thanks for watching till the end. Keep subscribe to the channel, like the video and share to all of your friends. नमस्कार, जय हिंद।